पिछले चैप्टर में हमने Edit Poly की सब कैटेगरी के बारे में जाना था। इस चैप्टर में Edit Poly के द्वारा सिंपल प्रोडक्ट की मॉडलिंग को स्टार्ट करेंगे ताकि आप Edit Poly के टूल्स को सही तरीके से प्रयोग करना सीख जाएं और साथ ही साथ Edit Poly पर यूज़ होने वाले मॉडिफायर को भी देखेंगे। Edit Poly के सभी चैप्टर को देखने के बाद आप product modelling, mechanical 3D drawing और आर्किटेक्चरल मॉडलिंग करना सीख जाएंगे। बेसिक एडिटेबल मॉडलिंग के लिए हमने इन प्रोडक्ट को चुना है। ये इमेज हमने गूगल इमेज से डाउनलोड की है। तो चलिए सबसे पहले हम इस आरी को बनाएंगे। प्रोजेक्ट पर काम करते टाइम आप कहीं पर फंसे नहीं तो इसका सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप अपने दिमाग में अपने फाइनल आउटपुट को अच्छी तरीके से देखने की कोशिश करो। यदि आपके दिमाग में फाइनल आउटपुट स्पष्ट दिखाई देने लगे तो आप काम को अलग अलग स्टेज पर डिवाइड कर सकते हो। मान लीजिए हमने किसी काम को चार भागों में बांट लिया, तो पहले भाग पर काम करते वक्त अन्य तीन भागों को अपने दिमाग से निकाल दो, तो आपका सारा फोकस और एनर्जी काम के पहले भाग पर ही लगेगी, जिससे कि आपके काम करने की स्पीड दुगनी हो जाएगी। जैसे कि लेंस से हम धूप को एक जगह फोकस कर देते हैं, काम के दौरान दिमाग को एक जगह फोकस की ज़रूरत होती है। ऐसा करने पर मॉडलिंग के टाइम कठिनाइयों का सामना बहुत कम करना पड़ेगा। चलिए अब काम स्टार्ट करते हैं। गूगल इमेज को एक बार फिर देखते हैं। यहाँ पर पहला प्रोडक्ट है आरी। अगर आप इस आरी को गौर से देखें तो इसके दो पार्ट हैं। पहला पार्ट हैंडल है और दूसरा पार्ट ब्लेड। पहला पार्ट जो हैंडल है उसको हम दो पार्टों में डिवाइड कर सकते हैं। पहले पार्ट में बेसिक शेप, दूसरे पार्ट में ग्रिप और फिनिशिंग टचअप। उसी तरह से जो ब्लेड वाला पार्ट है उसे भी हम दो पार्टों में डिवाइड कर सकते हैं। पहले पार्ट में ब्लेड की बेसिक शेप आ जाएगी और दूसरे पार्ट में हम इस ब्लेड के टीथ बनाएंगे। अब सबसे पहला सवाल उठता है कि इस प्रोडक्ट का साइज़ क्या होगा। एक अंदाजे के मुताबिक इसका हैंडल 10 सेंटीमीटर के आसपास होगा और मोटाई लगभग 1 सेंटीमीटर होगी, और ब्लेड लगभग 30 सेंटीमीटर के आसपास होगा और मोटाई लगभग 1 मिलीमीटर होगी। तो प्रोडक्ट की टोटल लेंथ 40 सेंटीमीटर के आसपास हुई। तो अब हमें चाहिए कि इस प्रोडक्ट की मॉडलिंग के लिए यूनिट सेटअप को मिलीमीटर पर सेट कर दें ताकि एक्यूरेसी के साथ काम किया जा सके। कस्टमाइज में जाइए, नीचे से तीसरे नंबर पर यूनिट सेटअप दिया है। यहाँ मैट्रिक्स के अंदर सेंटीमीटर की जगह मिलीमीटर को सिलेक्ट करके ओके का बटन दबा दो। अब फ्रंट व्यू को सिलेक्ट करो, ऑल्ट डब्ल्यू की कमांड के द्वारा फ्रंट व्यू को मैक्सिमाइज कर लो। कीबोर्ड का जी बटन दबाकर ग्रिड को हाइड कर दो। कंट्रोल पैनल में शेप के अंदर से रेक्टेंगल को एक्टिव करो और फ्रंट व्यू में एक रेक्टेंगल क्रिएट करो। इसकी हाइट रखो 100 mm और चौड़ाई रखो 80 mm।
सबसे पहले इस रेक्टेंगल को व्यू पोर्ट के सेंटर में लाते हैं। उसके लिए आप मूव टूल पर राइट क्लिक करो, ये छोटी सी ट्रांसफॉर्म विंडो खुल जाएगी। एक्स वाई जेड पर अपना माउस ले जाकर राइट क्लिक कर दो, रेक्टेंगल व्यू पोर्ट के सेंटर में आ जाएगा। अभी हमारा रेक्टेंगल सेलेक्ट है। जूम एक्सटेंड के लिए कीबोर्ड का जेड बटन दबाइए। अगर आपका ऑब्जेक्ट सेलेक्ट नहीं हो तो उसे सेलेक्ट कर लीजिए। व्यू पोर्ट के खाली स्थान पर राइट क्लिक कीजिए, क्वाड मेनू खुल जाएगा। सबसे नीचे कन्वर्ट टू का ऑप्शन है, आप उस पर अपना माउस लाइए, ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा। इसमें पहला option convert to editable spline का है, इसे सेलेक्ट कर लीजिए। अब ये रेक्टेंगल एडिटेबल स्प्लाइन में कन्वर्ट हो गया। ऊपर वाला ये जो कॉर्नर है इसे एक सेंटीमीटर नीचे ले आते हैं और नीचे वाले को दो सेंटीमीटर ऊपर ले आते हैं। रेफरेंस के लिए एक बार जी बटन दबाकर ग्रिड को ऑन करके देख लेते हैं कि ग्रिड रेफरेंस के तौर पर यूज कर सकते हैं या नहीं। ग्रिड काफ़ी बड़ी है, वो खुद 10 सेंटीमीटर की दूरी पर है। हम ग्रिड को एक सेंटीमीटर का बना तो सकते हैं, लेकिन हम यहाँ रेफरेंस के लिए एक रेक्टेंगल बनाएंगे। यदि आपको ग्रिड को मैनिपुलेट करना सीखना है तो चैप्टर नंबर 16 में ग्रिड के बारे में विस्तार से बताया गया है, आप उसे देख लीजिए। चलिए ग्रिड को अब ऑफ कर देते हैं। टू डी शेप में जाकर एक सेंटीमीटर का एक रेक्टेंगल बनाते हैं। इसकी लेंथ और विड्थ एक एक सेंटीमीटर पर सेट कर देते हैं। अब मैं आपको जो टिप बताने जा रहा हूँ उसे ज़रा ध्यान से सुनिए। अभी रेक्टेंगल सेलेक्ट है, वाई एक्सिस पर एक बार लेफ्ट क्लिक कर दीजिए। अब वाई एक्सिस एक्टिव हो गया है, इसका मतलब यह है कि अब ये रेक्टेंगल केवल वाई एक्सिस पर ही मूव होगा, चाहे माउस का मूवमेंट कहीं भी हो। ठीक इसी प्रकार से एक्स एक्सिस पर भी काम करता है। अगर आपका स्नैप टूल ऑन नहीं है तो उसे आप ऑन कर लीजिए। अब मैं आपको जो टिप बताने जा रहा हूँ उसे कभी मत भूलिएगा। Edit Poly मॉडलिंग के दौरान आपको इसकी बार बार ज़रूरत पड़ेगी। इस स्क्वायर का जो कॉर्नर है, मैं इसे इस रेक्टेंगल के इस कॉर्नर के बराबर में लाना चाहता हूँ। तो सबसे पहले वाई एक्सिस को एक्टिव कर लेते हैं। अब माउस को इस कॉर्नर के पास लाओ। माउस के इस कॉर्नर के ऊपर आने से पहले येलो कलर का एक प्लस का निशान आएगा। अब इस माउस को इस कॉर्नर के और करीब लाओ। जैसे ही माउस कॉर्नर के करीब पहुंचेगा ये फोर साइड एरो में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब यह है अब आप इस कॉर्नर को माउस के लेफ्ट क्लिक के साथ पकड़ सकते हैं। अब माउस को ड्रैग करके रेक्टेंगल पर ले आओ। अब माउस का बटन छोड़ दो। तो इस प्रकार से स्क्वायर को इस कॉर्नर के रेक्टेंगल के इस कॉर्नर के बराबर ले आए। किसी भी ऑब्जेक्ट के किसी भी पार्ट को किसी भी ऑब्जेक्ट के किसी भी पार्ट के समानांतर लाने के लिए या अलाइनमेंट करने के लिए आप इस तकनीक का उपयोग कर सकते हैं। अब इस रेक्टेंगल को सिलेक्ट करते हैं, मॉडिफायर में जाकर वर्टेक्स को सिलेक्ट कर लेते हैं, रेक्टेंगल के सभी वर्टेक्स को सिलेक्ट कर लेते हैं, राइट क्लिक करके क्वाड मेनू में से कॉर्नर को सिलेक्ट कर लेते हैं।
अब ऊपर सीधे हाथ की तरफ वाले वर्टेक्स को सेलेक्ट कर लेते हैं। इस वर्टेक्स को इस स्क्वायर के नीचे वाले कॉर्नर के बराबर लाना है। वाई एक्सिस को आप इस कॉर्नर पर लाकर छोड़ दीजिए। वर्टेक्स को डीसेलेक्ट करने के लिए खाली स्थान पर क्लिक कर दीजिए। अब वर्टेक्स मोड से बाहर आने के लिए कंट्रोल पैनल में जाकर वर्टेक्स पर क्लिक कर दीजिए। अब नीचे वाले वर्टेक्स को दो सेंटीमीटर ऊपर की तरफ लाने के लिए इस स्क्वायर की एक और कॉपी बना लेते हैं और इन दोनों स्क्वायर को नीचे की ओर कॉर्नर के पास ले आते हैं। अब इस रेक्टेंगल को एक्टिव करके इसके वर्टेक्स को ऑन करने के बाद इस कॉर्नर वाले वर्टेक्स को सेलेक्ट करने के बाद वाई एक्सिस को सेलेक्ट करके स्क्वायर के इस कॉर्नर तक ले आते हैं। अब इस रेक्टेंगल के सभी कॉर्नर को थोड़ा राउंड कर देते हैं। राइट साइड के दोनों वर्टेक्स को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब कंट्रोल पैनल में नीचे की ओर जाएंगे तो यहाँ पर फिलेट का ऑप्शन है। इसमें अमाउंट भरते हैं पाँच एम एम। इसके बाद लेफ्ट वाले ये दोनों वर्टेक्स को सेलेक्ट कर लेते हैं और इसमें अमाउंट भरते हैं पंद्रह एम एम। इन दोनों स्क्वायर को डिलीट कर देते हैं। आरी के इस हिस्से को पकड़ने के लिए इसके सेंटर में यहाँ पर एक कट करना पड़ेगा और इसके बॉर्डर की मोटाई लगभग पंद्रह एम एम की हो। उसके लिए इस रेक्टेंगल को सेलेक्ट करो, मॉडिफायर में आओ, इसके सब ऑब्जेक्ट में से स्प्लाइन को सेलेक्ट करो और रेक्टेंगल को सेलेक्ट करो। कंट्रोल पैनल में नीचे आओ, यहाँ पर आउटलाइन दिया है। आपको याद है ना, फ्रंट कॉर्नर पर फिलेट में हमने पाँच एम एम भरा था और यहाँ पर इसकी मोटाई हमें चाहिए लगभग पंद्रह एम एम। यदि आउटलाइन में हम कोई भी अमाउंट भरेंगे जो पाँच एम एम से बड़ा होगा तो लाइन आपस में क्रॉस हो जाएंगी और हमारी ज्योमेट्री बिगड़ जाएगी। चलिए यहाँ पर दस अमाउंट भर के देखते हैं कि क्या होता है। तो यहाँ कॉर्नर पर हम देख पा रहे हैं कि ज्योमेट्री एकदम बिगड़ गई है। इस स्प्लाइन को सेलेक्ट करते हैं और डिलीट कर देते हैं। अब सब ऑब्जेक्ट में से बाहर आ जाओ। रेफरेंस के लिए एक पंद्रह एम एम का स्क्वायर बना लेते हैं। ज्योमेट्री में जाकर रेक्टेंगल सेलेक्ट करो और पंद्रह एम एम का एक स्क्वायर बना लो। इसको इस लाइन के बराबर शिफ्ट कर दो। अब रेक्टेंगल को सेलेक्ट करो, सब मोड में से स्प्लाइन को एक्टिव करके रेक्टेंगल को सेलेक्ट करो।
स्केल टूल को एक्टिव करो, कीबोर्ड के शिफ्ट बटन के साथ वाई और एक्स पर इसे तब तक छोटा करो जब तक रेक्टेंगल की ये वाली लाइन यहाँ तक ना आ जाए। अब इस एरिया में पकड़ने के लिए ग्रिप भी होनी चाहिए। लाइन के इस पार्ट को थोड़ा आगे की तरफ शिफ्ट करने के लिए सब मोड में जाकर वर्टेक्स को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब इन दोनों वर्टेक्स को सेलेक्ट करके थोड़ा आगे की तरफ मूव करते हैं। अब वर्टेक्स से सेगमेंट्स मोड में आकर इस वाली सेगमेंट को सेलेक्ट कर लेते हैं जहाँ पर ग्रिप बनानी है। कंट्रोल पैनल में नीचे आइए, यहाँ पर डिवाइड का ऑप्शन है, यहाँ पर थ्री अमाउंट भरकर डिवाइड का बटन दबा दीजिए। अब यहाँ पर तीन और नए वर्टेक्स आ गए। कंट्रोल पैनल में यहाँ पर वर्टेक्स को सेलेक्ट कर लीजिए। स्नैप टूल ऑन है तो उसे ऑफ कर दीजिए। अब इन दोनों वर्टेक्स को सेलेक्ट कीजिए और इसको थोड़ा आगे की तरफ मूव कीजिए। यहाँ पर एक ग्रिप की तरह शेप बन गई है। वर्टेक्स मोड से बाहर आइए। रेफरेंस के लिए जो हमने शेप बनाई थी उसे डिलीट कर दीजिए। अब पर्सपेक्टिव व्यू में आइए, थोड़ा जूम कीजिए। इस चैप्टर में इतना ही। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। जो नए बच्चे 3ds Max सीख रहे हैं उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। याद रखो, आप देश की इकाई हो। यदि आप अपनी स्किल बढ़ाते हो तो देश एक कदम आगे बढ़ जाता है।